नवगाओ पुलिस ने IPL के सट्टा खिलाने वाले तीन आरोपियों को 25,550 रुपए एउन तीन मोबाइल फोन के साथ SDFC बैंक के पास से गिरफ्तार किया है आपको बता देक नवगाओ पुलिस को 31 मार्च को मुख्विर द्वारा सूचना प्राप्त हुई के सट्टी बैंक के पास नवगाओं में कुछ लोग आईपेल के मैच में आउनलाइन वेपसाइट के माध्यम से सट्टा चला रहे हैं जिस पर पुलिस ने तीन संदेगियों को घेरबंदिकर पकड़ा गया नाम पता पूचने पर अपना नाम लोकेश गुपता उम्रिकति स्वर्स निवासी ग्राम खुरदा बसंत मिस्रा उम्र 27 वर्स निवासी सिल्वर सिटी के पास नवगाओं विसाल रावत उम्र 22 वर्स निवासी सुरंडिन सिटी नवगाओं का होना पताया जिनके पास से तीन मोबाइल यों 25,550 रुपए नगजब्ट कर प्रकरण पंजिबत कर विवेचन मिलिया गया प्रकरण में इलक्टरानी साच्छों के अधार पर अग्रिम कारवाह की जा रही है जिसकी जानकारी थानप्रभारी सती सिंग्न दी है